नमस्कार, मैं हूं दिनेश और आप देख रहे हैं सीकर संदेश। ऐसे तो दिवाली हर साल आती है, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए ये दिवाली दिवाली जैसा रहता ही नहीं है। उन्हें पता ही नहीं चलता कब त्यौहार आया कब चला गया, क्योंकि वो अपने अभावों में दो समय की रोटी भी अगर जुटा लें या वो अपने जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं उनको भी पूरा कर लें तो बहुत हो, तो दिवाली मनाने की बात तो उनके लिए दूर की है। लेकिन बहुत अच्छा लगता है जब कुछ युवा आगे आकर उनको साथ लेकर आगे बढ़ते हैं ताकि उनकी भी दिवाली हमेशा की तरह फीकी ना रहे। और ऐसे ही एक युवा मुकुल चौधरी आज हमारे साथ हैं यहाँ पे, जिन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर ये कोशिश की है कि आने वाली दिवाली उन लोगों के लिए भी उतनी ही अच्छी हो जितनी हमारे लिए है। तो हम मुकुल से बात करेंगे कि उनका क्या प्रयास है, क्या वो करना चाहते हैं और कैसे वो कर रहे हैं। मुकुल, सबसे पहले तो स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
आप हमें बताएं कि आपको ये आइडिया कैसे आया कि आपको जो कच्ची बस्ती के बच्चे हैं उनके साथ आपको दिवाली सेलिब्रेट करनी है।
सबसे पहले मैं नमस्कार करना चाहूँगा सभी प्रदेशवासियों का, ग्रुप इकतीस इक्कीस का। ये ग्रुप हमने बनाया था जब यही हमने सोच रखी थी कि जो अभावग्रस्त लोग हैं, जो ऊंच नीच का जो भेदभाव है अपने समाज में, वो नहीं रहना चाहिए। हम युवा पीढ़ी हैं, हम अभी स्टार्टर्स हैं, चाहे कोई बिजनेस स्टार्टर्स हो, चाहे कोई दुकान स्टार्टर्स हो, छोटे मोटे हम स्टार्टर्स हैं।
जी।
तो अपना जो भी कुछ छोटा मोटा हमसे बन पड़ता है, हम उसमें से कुछ निकाल के और उनकी मदद करके उनको ये एहसास कराना चाहते हैं कि हम सब एक हैं, सबके लिए त्यौहार भी एक है। और इस दिवाली पूरे प्रदेश में, राजस्थान में जहाँ भी अपना ग्रुप है, वहाँ हम जाएंगे, गरीब बच्चों में जाएंगे, उनका प्रोत्साहन बढ़ाएंगे और उनको कुछ ऐसा सेलिब्रेशन उनके बीच में रखेंगे जो उनको भी दिवाली का मूल भाव पता लगे।
तो आपने जैसे ग्रुप की बात की, तो ये ग्रुप किस बारे में है? मतलब सारे इसमें युवा हैं और इनका काम क्या है इस ग्रुप?
सभी इसमें युवा है, सभी 95% इसमें युवा जो है वो स्टूडेंट्स है और 5% ही वो लोग हैं जैसे मेरे जैसे लोग जो स्टार्टर्स है, जो बिजनेस स्टार्टर्स है, चाहे कोई भी फील्ड में स्टार्टर्स है, जो जॉब में स्टार्टर्स हो, चाहे किसी भी चीज़ में स्टार्टर्स ही है।
जी।
तो हमने सब ने मिलके ये यूथ को मैसेज देने के लिए ग्रुप बनाया कि चाहे हमने ये सोचा है कि थोड़ा बहुत जो भी अपन अपनी सेविंग जो होती है उसमें से अपन समाज के लिए कुछ करें और समाज को एक मैसेज दें।
जी।
आज अगर ग्रुप किसी के लिए कर रहा है, ग्रुप थ्री वन टू वन आज किसी के लिए कर रहा है, तो उसको दस लोग देख के अगर उनमें से एक आदमी भी अगर किसी की जाके खुद से सेवा कर रहा है तो हम सफल है, हमारा उद्देश्य सफल है।
तो आपने एक और बात कही कि जैसे आपका ग्रुप है तो आप ये सिर्फ सीकर में नहीं कर रहे, मतलब आप बाहर भी कर रहे हैं ऐसा?
ये पूरे प्रदेश में हम कर रहे हैं, राजस्थान में जहाँ भी हमारा ग्रुप है, ग्रुप थ्री वन टू वन, जैसे कि बड़े बड़े शहरों का कुछ नाम मैं आपको ले लेता हूँ और चार तारीख को आने वाले को आपको पता लग ही जाएगा। उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर, गंगानगर, जयपुर, सीकर, चूरू, हर जगह लगभग हो रहा है।
और हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे ग्रुप जहाँ राजस्थान में है वहाँ हर जगह ये प्रोग्राम हो। आप भी सभी लोगों से, प्रदेशवासियों से मेरा यही है कि ग्रुप से जुड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप जाके और किसी भी गरीब को आप देखो, चार दीवारी में अपनी खुशियों को ना रखें, किसी भी गरीब के पास आप, आप जाइए और उसकी थोड़ी बहुत ऐसी मदद किए या उसको ऐसा एक सेलिब्रेशन का मौका दीजिए तो उसको भी अच्छा लगेगा। उसको तो आप एक घंटे की खुशी ना दे के केवल एक मिनट की दे दो, वही आपके लिए बहुत है।
चलिए, बहुत ही नेक विचार हैं आपके। तो आप ये दिवाली सेलिब्रेशन में आप क्या करने वाले हैं बच्चों के साथ?
इस दिवाली सेलिब्रेशन में हम चार तारीख को सीकर का जो प्रोग्राम है उसका मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ।
जी।
सीकर के प्रोग्राम में हम कच्ची बस्ती बाइस्कोप के पीछे से जो रास्ता जाता है वहाँ हम पाँच पाँच बजे शाम को हमारे पूरे ग्रुप के साथ जो भी भाई आना चाहता है वो भी इस इसमें स्वागत है।
जी।
सब हम जाएंगे और गरीब बच्चों के साथ गरीब बच्चों के साथ कुछ ऐसे इवेंट करेंगे, स्पोर्ट्स इवेंट करेंगे, एजुकेशन इवेंट्स करेंगे, जिनमें उनको कुछ तोहफे दिए जाएंगे, स्पोर्ट्स के अलग तोहफे दिए जाएंगे और एजुकेशन के हिसाब से जो बेटर है उसको वो एजुकेशन के तोहफे दिए जाएंगे। और भी हम मिठाइयाँ, पटाखे वगैरह सब ले जाके उनके साथ दो तीन घंटे का ये हमारा प्रोग्राम रहेगा कच्ची बस्ती में।
चलिए, बहुत बढ़िया है। मेरी तरफ से आपको अग्रिम शुभकामनाएं इस कार्यक्रम के लिए। एक मुकुल छोटी सी बात है जो आ, मैं किसी के बिहाफ पे कहना चाहूँगा। शिवानी शर्मा है, आ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर भी है और उन्होंने कच्ची बस्ती के बच्चों के साथ बहुत काम किया है। उन्होंने कुछ दिन पहले एक अपील की थी कि वहाँ पे उन बच्चों को जैसे सिलाई के लिए और कुछ ऐसी चीज़ें उनको हम उपलब्ध करवा दें जिससे कि एक सेलिब्रेशन के बाद भी उनका जीवन चलता रहे। क्या होता है कि आपने सेलिब्रेशन उनके साथ मनाया, उनकी दिवाली आपने बहुत अच्छी कर दी, लेकिन दिवाली के बाद क्या, वो उसके बाद क्या करें? तो अगर उसकी अगर आप कुछ सहायता मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अगर कर पाएँ तो बहुत अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, हम बिल्कुल ज़रूर करेंगे। मैं शिवानी शर्मा जी से भी यही अनुरोध करूंगा, एक बार आप हमसे मिलिए, हम कोलैबोरेट करके उसकी ज़्यादा जानकारी आप मुझे दीजिए, मुझे उसकी खास जानकारी है नहीं, हम पहली बार करना जा, करने जा रहे हैं।
जी।
जो भी हमसे सहायता बन पड़ेगी वो सहायता हम बिल्कुल बिल्कुल करेंगे, डेफिनेटली करेंगे।
चलिए, बहुत अच्छा है। ये थे मुकुल चौधरी जो इस तरह का कार्यक्रम लेकर आए हैं और ये बहुत अच्छी बात है कि जब युवा आगे आते हैं, क्योंकि आज हमारे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा जो संख्या है वो युवाओं की है, इसीलिए हिंदुस्तान को युवा देश कहा जाता है। अगर युवा किसी भी प्रकल्प को लेकर आगे आते हैं, सामने आते हैं, तो ये तो तय है कि उस स्थिति को वो बदलने की क्षमता रखते हैं। तो ऐसे अगर और भी लोग हैं जो इस तरह का प्रकल्प लेकर आ रहे हैं तो वो भी हमें ज़रूर बताएं। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से निवेदन करना चाहूँगा इस मंच के माध्यम से कि आप ऐसे लोगों से जुड़िए, आप उन्हें आ, समाज से एक अलग थलग न करें, उन्हें हाशिए पे न रखें, आप उन्हें मुख्य धारा में जोड़ने का प्रयास करें। धन्यवाद।
यूथ से मेरा एक मैसेज है कि जो आप ये खर्चे करते हैं शॉपिंग में और मूवीज़ में, इनमें जो आपका खर्चा होता है उनमें से आप एक बार थोड़ी सी कटौती करके और गरीब बच्चों के साथ जाके आप इसको स्पेंड कीजिए, आपको भी अच्छा लगेगा, आपके परिवार को भी अच्छा लगेगा।